कि लास पोलेचेट का जो डाजेस्टिव ट्रैक्ट है एक स्ट्रेट लाइन ट्यूब पर मुश्मिल होता है मिजेंट्रीज और सेप्टा जो है वो इसकी बॉडी कैविटी यहनी सिलों में सस्पेंड़ेड होते हैं मिजेंट्रीज मिजोन का मतलब होता है मिडल और एंटिरोन हम कहते हैं इंटस्टाइन को तो डबल लेयर फोल्डिंग होती है पेरिटोनियम की इनकी इंटस्टाइन के अराउंड जिसे मिजेंट्रीज कहते हैं पेरिटोनियम जो के इनकी बॉडी का फिर्स्ट सेग्मेंट है पेरिटोनियम की डबल लेयर फोल्डिंग होती है इनकी इंटस्टाइन के अराउंड जिसे मिजेंट्रीज कहते हैं मिजेंट्रीज का काम होता है इंटस्टाइन को उस जगह पे होल्ड करके रखना सेप्टा, हन्य जैसे कहीं जानते हैं इनके बॉडी सेगम Welsh में डिवाइडिद होती है इक सेगमंन दूसरे सेगमंट से सेप्रड ऌथ हता है विद्धि हेलब आफ सेप्टा मिस अंंटरेउड जो हैं इसकी बॉडी कैविटी में सस्पेन्ड़ेड ओते हैं डाइजेस्टिव ट्रैक का जो इंटीरियर रिजन है जिसे फेरिंग्स कहते हैं जो फिर्स्ट रिजन है डाइजेस्टिव ट्रैक का जिसे फेरिंग्स कहते हैं यह मोडिफाइड होता है एक से ट्रक्शर में जिसे प्रबोसिस कहा जाता है Specialized Protector Muscles और Silomic Pressure की मदद से यह प्रोबोसे जो है यह मुझ से बाहर निकलती है Protector Muscles प्रोटेक्टर मसल्स जो है यह एनिमल्स के अंदर ऐसे मसल्स होते हैं जो बॉडी के किसी पाउट को एक्स्टेंट करने के लिए रूस किये जाते हैं और Silomic Pressure जो है जैसे हम जानते हैं इसकी बॉडी केविटी यानि सिलो में फ्लोट प्रेजन्ट होता है जो कि Silomic Pressure को जो एक प्रेशर को एक्सर्ट जनरेट करता है जिसे Silomic Pressure कहते है सो Silomic Pressure और Protector Muscles की मदद से यह प्रोबोसेस को अपने मुझ से बाहर निकालते है बास जो पॉले चैट हैं इनमें प्रोबोसेस को जब बाहर निकाला जाता है तो इनके जो पेरड जास होते हैं यह उपन हो जाते हैं ताके वो शकार को पकट सके जो प्रेडेटरी पॉले चैट हैं वो अपनी बरोश यानि ट्यूब से बाहर नहीं निकलते जैसे शकार जो है इनकी रेंच में पहुंचता है तो यह अपनी इंटीर पॉर्शन यानी प्रबोसस को बाहर निकालते हैं और शकार को पकड़ के वापस अपनी ट्यूप में ले जाते हैं पकुछ्च यों पॉलेचाइट हैं उनके पास पाईजन ग्लैंड भी होते हैं उनकी जास की बیस में कुछ पॉलेचाइट हरभी वोरेस होते हैं यहीं ऐल tolerance को खाते हैं इसे स pineapple हैं डेड और डिटेंग को खाते हैं और अपने जास को यूज करते हैं पूट की की ते इनिए ज जो डिपोजिट फीडिंग वर्म से वह आर्गनिक मेटर को एक्स्ट्रेक्ट करते हैं मरीन सैडिमेंट से डाइजिस्टिव ट्रैक्ट इनका जो डाइजिस्टिव ट्रैक्ट है जैसे हमने बाद की स्ट्रेट लाइन ट्यूप पर मुश्मिल होता है इसे जैसरे के बाद की बार यह जो जाती हैुआ से क्रॉप पाद इस के तो है क्रॉप करते है चौहें को को आटा तक हैं ग्राइंडिंग को अजो इक लॉए जो है straight line tube होती है जिसे intestine कहते है जो organic matter है वो intracellinary यानि इस straight tube में digest हो जाता है लेकिन जो inorganic particles है वो intestine के थो release कर दिया जाते है as a casting casting जो है एक process है जिसमें liquid को mold form में तबदील कर दिया जाता है mold जो है कि खालो shape है जो बात में solid form में convert हो जाती है sedimentary and tube dwelling polychats वोगवले polychats जो sediments और tubes में रहते हैं वो mostly filter feeder होते है यानि ये water को filter करते हैं और वहाँ से ही अपनी खुराग को pick up करते हैं इनके पास वो बोसस नहीं होते बलके इनके पास एक खास किसम का specialized structure होता है feeding के लिए अब कुछ यूट्यूब डिवेलर्स हैं उन्हें हम fan warm कहते हैं इन्हें fan warm इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनके पास एक tube shape fan like structure present होता है जिसे redule कहते हैं अब redule के उपर बहुत सारे स्माल सीलिया प्रैसेंट होते हैं इन सीलिया का काम होता है water को circulate करना और food के particles को trap करना स्ट पर के घंडिये जाते हैं तो थोब के particles groove की तरफ मूफ करते हैं अब त्रांसपोर्ट के दोरान에 जो होते हैं उनको मोथ की तरफ दिखेल प्रिंग कर दिया जाता facto कि लेकिन जो रॉच़ पार्टिकल होते हैं उनको reject कर दिया जाता है अब दूसरी उसर् extension actually फिल्टर फिल्टर है उन्हें चैटो पैटरस कहते हैं चैटो पैटरस जो हैं एक यूशेप ट्यूब के अंदर रहते हैं यह सेक्रीड करते हैं मुकस बैक को जिसमें फूट के पार्टिकल्स को क्लेक्ट किया जाता है इनके बाड़ी को जो सेग्मन्ट है 14, 15 और 16 यहां पे जो पेरापूड़ा प्रेजन्ट होते हैं वो मोडिफाइड होते हैं फैंस में जो यह फैंस जो हैं यह क्रियेट करते हैं जब यह म्यूकस पैक फिल हो जाता है तो यह इसको इंजेस्ट कर लेते हैं अपनाएशन ट्योबस के अंदर आते हैं इनके लिए डाजयस्टी वेश्ट को बाहर निकालना एक प्रॉबलम है देट ऑस्ट हो सदू और जाते हैं को उपन हो से तो इनके वींजे को निकालन असान वहता है क्योंकि circulating water के साथ waste को भी ट्यूब से बाहिर निकाल दिया जाता है लेकिन वो वाले पुले चैट जो ऐसी ट्यूब के अंदर रहते हैं जो सिर्फ एक साइड से open हो तो ऐसे पुले चैट क्या करते हैं ये अपने body को ट्यूब के अंदर turn करते हैं या अपने सिलरी ट्रैक को यूज़ करते हैं क्योंकि opening से feces को बाहिर निकालने के लिए अब वोवले पुले चैट जो ऐसे सबस्ट्रेट में रहते हैं जो organic matter से rich है जिसमें बहुत ज़्यादा मिकदार में organic matter जो है वो present है तो वहाँ से तक्रीबन 20 से 40 परसंट जो अपनी energy के requirement है उन organic matter को अपनी body wall के across ही absorb करके हासिल करते हैं Gases exchange and circulation जैसे कि Newton को अपनी body wall के across absorb कर लेते हैं इसी तरह diffusion के process से ये gases को भी अपनी body wall से ही absorb करते हैं इनके पास parapoda present होते हैं Parapodia जो है क्या करते है Gas exchange के लिए सरफेसरीया जो हैasında बढ़ा देते हैं बास पोले जैट में Parapodia के parapoda में gills present होते हैं जिनहें हम parapodial gills कहते हैं ये गास इस चेंजे के लिए Pixar comprendal को भारा देते हैं इनका जो circulatory system होता है वो closed होता है जो करता है जैसे हम लोगों में oxygen को पीक करने के लिए हम बलड में केश्पारेटरी पीगमेंट्स होता मेन का हमोग्वन हिसे हीमोग्लोबन सेम्स तरह इनके पास इछBR informações में शर्योन एक इसकुल प्लास्मा के अंदर dissolve होता है, red blood cell के अंदर contained नहीं होता। पोलेचेटा के जो circulatory system है, इसके contractile element है darsal eota और winter leota, darsal eota जो है इसकी darsal surface पे गनी upper surface जो है यहाँ पर present होती है, इसके digestive tube के बिलकुल उपर, इसका काम होता है, ब्लड को पीछली side से front की तरफ प्रोपेल करना दो खेलना, ventral eota, ventral eota जो है इसकी ventral side पे यहनी इसका जो digestive tube है, इसके बिलकुल नीचे present होती है, और इसका काम होता है, ब्लड को front से rear की तरफ यहनी पीछे की तरफ प्रोपेल करना, अब इन दोनों योटास के दर्मियान में, यह दोना योटा है, डार्सल और विंटरल, इनके दर्मियान में segmental vessels present होती है, इनकी body wall और gut के अंदर, यह जो segmental vessels है, body wall और gut के अंदर, यह break down होके, चोटी-चोटी capillaries में divide हो जाती है, यह चोटी-चोटी capillaries में divide हो जाती है, segmental vessels जो हैं, यह blood को receive करती है, यह जोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-